For tomorrow. आज फिर से मार्केट ने बहुत सारे मौके दिए एक अच्छे प्रॉफिट्स को बुक करने के लिए, और जितने भी हमारे कॉम्बो कोर्स के स्टूडेंट्स हैं उन्होंने बेहतरीन प्रॉफिट्स बुक भी किए हैं। आज सब पर बात करेंगे हम एक एक करके। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो स्क्रीन पे अभी आपको दिख रही है ब्लैक कलर की लाइंस, ये वो हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं, मतलब वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सपोर्ट और रेजिस्टेंस के जो मार्केट में आज आपके लिए काम कर सकते थे। ये सारे जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं ये मैं आपको Telegram पे एक दिन पहले ही दे देता हूं। जो पहली बार चैनल पर आए हैं उनको मैं बता दूं, चाहे NIFTY हो और NIFTY और bank NIFTY दोनों के लिए। तो चलते हैं सीधे अपने Telegram चैनल पे, पहले देखते हैं कि कल मैंने आपको कौन से लेवल्स दिए थे। तो ये अपना Telegram channel options for tomorrow, इसमें मैंने ये देखिए आज 16 फेब के लिए NIFTY के लिए कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स दिए थे और bank NIFTY के लिए कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स दिए थे। बाकी सुबह मैंने आपको जो मार्केट में Gap Up होने वाला है, गैप डाउन होने वाला है, प्री मार्केट एनालिसिस के हिसाब से उसके बारे में भी बता देता हूं मार्केट खुलने से पहले, वो आप खुद भी चेक कर सकते हैं। कैसे चेक कर सकते हैं उस पर वीडियो बना चुका हूं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। बाकी बहुत सारे कुछ स्क्रीन शॉट्स जो जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं कॉम्बो कोर्स के, जिन्होंने 2499 में हमारा कॉम्बो कोर्स लिया है और स्टडी किया है ऑप्शन ट्रेडिंग को बिल्कुल बिगनिंग से, एज अ बिगनर सारी चीजों को अच्छी तरीके से समझ के, patterns, chart indication, technical analysis सब कुछ, उन्होंने ढेर सारे प्रॉफिट्स भी बुक किए हैं, जो स्क्रीनशॉट आज उन्होंने हमारे साथ शेयर भी किए हैं। तो इन सब पे बात करेंगे और कोर्स कैसे आप ले सकते हैं, कैसे आप स्टडी कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको वीडियो के सबसे लास्ट में बताऊंगा, तो अभी आप वीडियो में बने रहें। तो ये लेवल्स पहले चेक कर सकते हैं कैसे। तो अब सबसे पहली चीज, अगर आप ये Telegram चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं, मैं आपको एक चीज बता दूं, हमारा कोई भी पेड ग्रुप या पेड चैनल नहीं है। ये मैं अलर्ट बता रहा हूं, बहुत सारे लोग हैं फ्रॉड्स में फंस जाते हैं, सेम नाम के ग्रुप्स लोग बना लेते हैं, फ्रॉड करते हैं लोगों के साथ। आप किसी फ्रॉड में ना फंसे, इसलिए मैं आपको अलर्ट बता रहा हूं कि यही एक हमारा चैनल है Options For Tomorrow, इसके अलावा कोई भी चैनल नहीं है, कोई भी पेड ग्रुप नहीं है। इसको कैसे पहचानेंगे, ये ओरिजिनल है। आप Options For Tomorrow Telegram में सर्च करेंगे तो आप ये देखिए मेंबर्स कितने हैं। वैसे मैंने इस चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है इस वीडियो के, इस Telegram चैनल का। आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए इसमें 51,000 प्लस मेंबर्स हैं। ये चैनल फ्री है, तो आप मेंबर्स जरूर चेक करिएगा। 51,000 प्लस मेंबर्स होने चाहिए और उसका यूजर नेम होना चाहिए Options For Tomorrow. तो ज्वाइन करने से पहले चीजों का ध्यान दें, फ्रॉड में ना फंसे। आप चलते हैं सीधे NIFTY के 5 मिनट्स के डेली चार्ट पे। तो आज हम 5 मिनट्स का चार्ट देख रहे हैं। Gap Up गैप डाउन मैंने आपको बता दिया था, और आज सुबह सुबह मार्केट ने बढ़िया पुट का इंडिकेशन दिया था। कैसे दिया था चलिए देखते हैं चार्ट पे। <clears throat> जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मैं पहली एक दो कैंडल में मना करता हूं ट्रेडिंग के लिए, पहली दो तीन कैंडल में हमेशा, क्योंकि काफी फ्रीक्वेंट ट्रेड्स होती हैं, काफी वोलेटाइल मार्केट रहती है, इसलिए हम उसमें अवॉइड करें, वो सबसे अच्छी चीज होती है।
अगर मैं तीसरी कैंडल की बात करूं और पहली कैंडल की बात करूं, हम ट्रेड नहीं ले रहे हैं अभी, हम एनालाइज कर रहे हैं, तो पहली कैंडल की आप शेडो देखिए, कैंडल की बॉडी से कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंस कैंडल की शेडो की होती है। शेडो क्या कह रही है कि मार्केट को लोग ऊपर ले जाना चाहते हैं बट ऊपर क्लोजिंग नहीं दे पा रही है, तो ये एक इंडिकेशन था डाउनफॉल के लिए। अगर मैं चौथी कैंडल की बात करूं तो उसने ये लेवल ब्रेक किया था, जो लेवल था 17,400। चेक कर लेते हैं एक बार अपने लिस्ट में, 17,400 ये लेवल हमारा ब्रेक हुआ है। अगली कैंडल ने नीचे हमें ओपनिंग दी, नीचे ही क्लोजिंग दी, इसने हमें क्लियर कट पुट का इंडिकेशन दे दिया था। यहां से अगर आपने पुट की एंट्री बनाई है तो उस पुट ने आपको इस लेवल पे बिल्कुल टच कराया है मार्केट को, और ये लेवल आपको एक अच्छी तरीके से आपका प्रॉफिट 17,280, ये हमारा लेवल था। एक बार चेक कर लेते हैं, 17,200 ये हमारा लेवल था, 17,280 बिल्कुल एग्जैक्टली उसी लेवल से मार्केट ने सपोर्ट लिया। आप यहां पे चेक करिए, बिल्कुल एग्जैक्टली उसी लेवल पे। तो ये लेवल्स आपकी इसी तरह मदद कर सकते हैं। कैसे यहां ब्रेकआउट हुआ, लेकिन अगली कैंडल ने किसी भी ने हमको ये कंफर्मेशन नहीं दिया कि और नीचे जा सकती है मार्केट। इसके बाद मार्केट ने एक ग्रीन कैंडल दी, अगली कैंडल ने आपको ब्रेकआउट के साथ ऊपर क्लोजिंग दे दी, तो यहां से हम एक कॉल की पोजीशन बना सकते थे। यहां पे जिन्होंने एग्जिट कर दिया कोई बात नहीं, क्योंकि आपको एक ट्रेंड दिखा था और ये लेवल अपना दोबारा एक रेजिस्टेंस की तरह काम किया था। ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको रेजिस्टेंस की तरह दिख रहा है, रेड कैंडल क्लोजिंग दे रही है, तो आप इस कॉल को यहां से एग्जिट कर लेंगे। लेकिन अगर आपने दोबारा यहां देखिए सपोर्ट लेती हुई मार्केट ने जब दोबारा सपोर्ट लिया है, एक बार फिर से रेजिस्ट किया, और जब जब इस लेवल को ब्रेक किया है, अगर आपने यहां से फिर एक कॉल की एंट्री बनाई, अगर यहां वाली एंट्री को आपने होल्ड करके रखा है, देखिए वैसे भी अगर आप यहां एंट्री बनाते तो आपका स्टॉप लॉस यहां होता, जो स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ कहीं पर भी इस लेवल पर, तो अगर आपने वेट किया बहुत अच्छी बात है, दोबारा एंट्री ली तो भी अच्छी बात है। तो यहां से कॉल को आपने मार्केट को देखिए, कोई भी हमें यहाँ पे कोई भी ऐसा कंफर्मेशन नहीं मिला है कि इस लेवल से नीचे जाएगी मार्केट, तो हम यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं। होल्ड किया है आपने, यहां हमको एक पैटर्न दिख गया, ये पैटर्न था डाउन ट्रेंड के लिए, बिल्कुल इन्वर्टेड हैमर बना है, फर्स्ट क्लास एकदम पैटर्न दिखा हमें, जो हमें इंडिकेशन दे सकता था डाउन ट्रेंड के लिए, और मार्केट उसके बाद डाउन ट्रेंड हुई भी। तो अगर आप यहाँ पे वेट कर रहे थे कोई बात नहीं, जब ये लेवल ब्रेक हुआ तब आपने अपने कॉल को एग्जिट कर लिया, बहुत अच्छी बात है, प्रॉफिट बुक्ड। और यहाँ ब्रेक के बाद कॉल की एंट्री बनाई, पुट की एंट्री अगर आपने बनाई है तो बिल्कुल देखिए लेवल कैसे रेजिस्ट हुआ है। ये लेवल था आ, बिल्कुल 17,460 का, एक बार चेक कर लेते हैं, 17,460 का लेवल था, बिल्कुल एग्जैक्टली उसी लेवल पे मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया है और मार्केट ने आपको एक दो पूरे पूरे दो लेवल आपको क्रॉस कराए हैं, अभी भी फॉल करने की कोशिश कर रहा है। तीन कैंडल में दो लेवल पार हुए हैं बहुत अच्छी तरीके से, एक बेहतरीन 17,335 का ये लेवल है, चेक कर लेते हैं एक बार, 17,335 का ये लेवल हमने आपको दिया था। तो अब देख लेते हैं कि कल किस तरीके से हम देख सकते हैं मार्केट को। इसके बाद देखेंगे इसको वनडे के चार्ट पे कि कल क्या हो सकता है।
तो मगर मार्केट आपको लेवल के बीच में कहीं पे भी दिख रही है तो हम ट्रेड नहीं लेंगे, जैसा कि पुराने व्यूअर सभी जानते हैं हमारे। और अगर आरएसआई हमारा 40 और 60 के बीच में है तो भी हम मार्केट में कोई ट्रेड नहीं लेंगे। ये सिंपल रूल हमें बेसिक फॉलो करना है और हमें वेट करना है किसी लेवल के ब्रेक होने का। तो अगर मार्केट डाउन ट्रेंड ऑलरेडी है, चल रही है, और उसके बाद हमें किसी सपोर्ट लेवल का ब्रेकआउट मिल जाता है नीचे की तरफ और सेकंड कैंडल एक बढ़िया सी कंफर्मेशन दे देता है उसके नीचे क्लोजिंग करके, और आरएसआई साथ के साथ हमारा अगर 35 से 40 की तरफ मूव, 45 से 40 की तरफ मूव कर रहा है नीचे की तरफ को, 40 क्रॉस कर चुका है, तब तो एकदम अच्छा कंफर्मेशन है डाउन ट्रेंड के लिए, तो फिर हम पुट के लिए जा सकते हैं। और अभी देखिए मार्केट कैसे लेवल ब्रेक कर रही है फटाफट, बेहतरीन तरीके से मार्केट रिवर्स, जितना भी ऊपर गई थी मार्केट वो कोशिश कर रही है, बाद में प्रॉफिट लोग बुक कर रहे हैं, इसकी वजह से रिवर्स हो रही है। ऐसे ही सेम चीज ऊपर के लिए अगर मार्केट ऊपर का ब्रेकआउट दे देती है और हमें आरएसआई भी दिख रहा है कि 60 के प्लस है, तो 60 के प्लस तो अप ट्रेंड, 40 के नीचे डाउन ट्रेंड, 60 40 के बीच में है तो साइडवेज है, उसको अवॉइड करिए, ज्यादा बेहतर रहेगा। तो यहाँ पे उसके बाद मार्केट हमें सेकंड कैंडल, जैसे जिस कैंडल ने हमें ब्रेकआउट दिया उसके ऊपर वाला कैंडल भी ऊपर क्लोज मिल जाए तो सबसे बढ़िया है, और आरएसआई हमारा 60 के ऊपर मिल जाए तो एक डबल कंफर्मेशन हो गया। तो सारी चीजों को देखते हुए चलिए, कोई पैटर्न दिख रहा है आरएसआई को भी चेक करिए, प्राइस को भी चेक करिए, लेवल को भी चेक करिए, सपोर्ट रेजिस्टेंस, जितनी ज्यादा चीजें कंफर्म करेंगे उतनी अच्छी ट्रेड आपको मिलेगी और अच्छा प्रॉफिट होगा। अब चलते हैं NIFTY को देखते हैं वनडे के चार्ट पे। तो वनडे के चार्ट पे देखिए चार्ट गया है बदल, अभी बाकायदा बेहतरीन ग्रीन चार्ट बना हुआ था, अभी मार्केट बिल्कुल बदल चुकी है। पिछले पांच मिनट में एक रिवर्सल हमको देखने को मिला है। तो यहां देखते हैं कैसे, ये वनडे का चार्ट है, आप जिस तरीके से देख पा रहे हैं, जो लोग जानते होंगे सिमेट्रिकल ट्रायंगल के बारे में, सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न एक यहाँ पे हमको बनता हुआ दिख रहा है। कोर्स में मैंने ऐसे 17 पैटर्न्स बता रखे हैं जो हमारा कॉम्बो कोर्स है जिसमें स्ट्रेटजीज भी हैं, तो उसमें से ही एक ये भी चीज है, मैं आपको ब्रीफ कर दे रहा हूँ। कोर्स में तो मैंने बहुत अच्छी तरीके से समझा रखा है, कोर्स के बारे में बात करेंगे वीडियो के लास्ट में। तो यहाँ पे पहले तो मार्केट ने ओपन दिया था यहाँ पर, और उसके बाद अप भी गई थी, अभी डाउन दिख रही है हमें बिल्कुल साफ साफ, क्योंकि अभी देखिए आपको एक डाउनफॉल दिख रहा है यहाँ पे मार्केट में लगातार। तो अब मार्केट क्या कर रही है, पिछली क्लोजिंग के नीचे है, इसलिए ये हमें रेड ग्रीन दिख रही है। तो यहाँ पे हो सकता है कि कल हमें, अब बहुत कम चांस बचा है मार्केट के पास, तो कल हमें हो सकता है कि हमें एक रेड कैंडल देखने को मिल सकती है। और वैसे भी कल एक्सपायरी, इस चीज का ध्यान रखिए, तो ज्यादातर हो सकता है कि मार्केट कोशिश करेगी साइडवेज की, क्योंकि एक मूवमेंट देना काफी मुश्किल होता है। ज्यादातर चांसेस में ऐसा होता है कि एक्सपायरी के दिन मार्केट एक साइड में फंसी रहने की कोशिश करती है, क्योंकि बायर और सेलर दोनों एक्सपायरी का दिन होता है, दोनों लड़ रहे होते हैं बाइंग और सेलिंग के लिए। अब देख लेते हैं निफ्टी बैंक को एक बार फटाफट, और निफ्टी बैंक ने भी एक अच्छा मूवमेंट दिया। चांसेस देखिए ऑप्शंस में मार्केट ऊपर हो नीचे हो, आप अगर के पास नॉलेज है तो आप हर जगह एक ट्रेड, अच्छी ट्रेड निकालने के ऑप्शन को ढूंढ सकते हैं।
सेम चीज यहाँ पे भी मार्केट ने देखिए यहाँ ब्रेक किया, बढ़िया एक इन्वर्टेड हैमर भी बनाया था चौथी कैंडल में और एक लेवल को तोड़ दिया, नीचे क्लोजिंग दी, बढ़िया कंफर्मेशन मिला हमें मार्केट के डाउनफॉल का। तो यहां से उसके बाद पुट ने आपको एक अच्छा ऑफर दिया भी और यहां देखिए इस लेवल पे जाके मार्केट ने सपोर्ट लिया है, जो लेवल था आपका 37,830। एक बार चेक कर लेते हैं, 37,830 ये लेवल था, यहां से मार्केट ने सपोर्ट लिया है और ये ब्रेकआउट दिया, लेकिन अगली कैंडल ने कंफर्मेशन नहीं दिया, ग्रीन कैंडल बनी, अगली कैंडल ने कंफर्मेशन ऊपर का दिया। तो अगर आप यहां से लेवल लिए और आप अगर यहां से एंट्री लिए तो आपका स्टॉप लॉस यहां पर कहीं था, तो अगर आपने यहां पे वेट भी किया होगा तो भी आपको स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ होगा। अगर आप यहां पे एग्जिट भी कर गए होंगे तो भी अच्छी बात है, अगर आपका स्टॉप लॉस हिट भी हुआ होगा तो भी कोई बात नहीं है, दूसरा चांस आपको मार्केट ने फिर से दिया था सेम लेवल पे सपोर्ट लेकर। यहां से उसके बाद एक अच्छा प्रॉफिट आपको देखने को मिला है कॉल में, और यहां जाके मार्केट ने इस लेवल पे रेजिस्टेंस की तरह पे ये लेवल काम किया है जो था 38,390। एक बार चेक कर लेते हैं, 38,390 ये लेवल था हमारा। यहां से मार्केट ने बाकायदा रेजिस्टेंस दिया है और उसके बाद आपको एक डाउनफॉल देखने को मिल गया है, जिसमें अभी प्रॉफिट हो रहा होगा बहुत सारे लोगों को अगर आपने पुट की एंट्री बनाई होगी। तो सेम चीज आप देख लेते हैं bank NIFTY के ऊपर वनडे के ट्रेड। तो वनडे के ट्रेड में bank NIFTY में आपको एक चैनल दिख रहा है साफ, ये भी एक पैटर्न है, आप कोर्स में इसको अच्छी तरीके से समझ सकते हैं, बहुत उसमें मैंने काफी एक्सप्लेन किया। तो यहाँ पे जो मुझे पैटर्न दिख रहा है उस हिसाब से मार्केट एक चैनल में चलने की कोशिश कर रही है, तो मार्केट ने यहाँ से सपोर्ट लिया है। वो तो हो सकता है हमें कल एक, अगर हम चैनल के हिसाब से चलें तो हमें एक ग्रीन कैंडल दिख सकती है जो आपको मार्केट को ऊपर ले जा सकती है, और अगर हम ट्राइंगल के हिसाब से बात करें तो फिर मार्केट हमें जो सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन रहा है तो फिर हमें यहाँ पे एक रेजिस्टेंस दिख रहा है। अगर हम इस लाइन की बात करें तो हो सकता है हमें एक डाउनफॉल देखने को मिल जाए। तो कल वैसे भी एक्सपायरी है तो कल अनडिसिसिव मार्केट हो सकता है, किसी भी साइड जा सकता है। कल क्लियर कंफर्मेशन होना बहुत ज्यादा मुश्किल है क्योंकि कल मेन चीज है एक्सपायरी। कॉलर और बायर के बीच में, एक सेलर और बायर के बीच में काफी तगड़ा मुकाबला रहेगा कल। अब बात कर लेते हैं कि आज किन लोगों ने क्या धमाल मचाया है। सबसे पहले देखते हैं thirteen hundred to eighteen rupees का लॉस है, ओवरऑल 1409 का एक अच्छा प्रॉफिट है। Thanks sir, love you, you are superman, thank you very much sir. ये पेपर ट्रेड कर रहे हैं सर जी, मैं आपका कोर्स डेली 2 बार रिपीट करता हूँ। Thanks sir ji, best knowledge. इससे पहले विकास गोने का कोर्स एमएमटीसी लिया था सर जी, पर आपका कोर्स लेकर मजा आ गया। Thanks sir जी, पहले बहुत लॉस हूँ हुआ लेकिन अब लगता है प्रॉफिट कर सकता हूँ। Thank you very much sir, आपको अच्छा लगा। 482 रुपीज़ का एक अच्छा प्रॉफिट है, third trade profit, 3500 capital now grown to 5280 capital. Very good, very good sir. 18,822 का एक बेहतरीन प्रॉफिट है सर। आज हम सीख गए कि पेशेंस इज द की, जल्दबाजी में ट्रेड करोगे तो लॉस ही होगा। आज बहुत पेशेंस से एंट्री के लिए वेट किया, वेरी गुड, और प्रॉफिट बुक किया। आपने जो नॉलेज शेयर किया उसके बिना तो मुमकिन नहीं हो पाता। Thank you sir, thank you very much sir for your feedback.
4900 का अच्छा प्रॉफिट है, done for the three, thanks a lot for your course sir, thank you very much sir. 4115 का एक अच्छा प्रॉफिट है। आपके लेवल्स तो को हाथ जोड़ के सलाम करता है, मार्केट में एक लॉट पर ही मैक्सिमम प्रॉफिट लेने के लिए बहुत शानदार levels, thank you very much sir. 4600 का ओवरऑल प्रॉफिट है, अभी तो दो आवर्स और बाकी हैं, वेरी गुड। 1675 का एक अच्छा प्रॉफिट है, market resisted exactly at 38,260। Thanks for the guidance sir, this looks miraculous, thank you very much sir. ये लेवल्स की बात कर रहे हैं 38,260 पे, जहां पे अभी रेजिस्टेंस लिया जिस पे हमने बात की। थर्टी फोर हंड्रेड का अच्छा प्रॉफिट है, सेकंड प्रॉफिट है, okay very good. Difficult difficult तो है सर, नॉलेज के नॉलेज ही एक चीज़ है जो उसको आपके लिए आसान बना सकती है। First after profit, first after profit after course, your course is awesome sir, thank you, okay very good. First profit है इनका 2057 रुपीज का, very good. This month taken 4 trade and got success 100% accuracy, thanks for combo course, thank you very much sir. Combo course इनको काफी अच्छा प्रॉफिट मिला है, काफी चीजें सीख चुके हैं। कोर्स में मैं टिप नहीं देता हूँ, सिखाता हूँ, तो नॉलेज है, नॉलेज आप गेन करिए, अच्छे से सीखिए, चीजों को प्रैक्टिस करिए, पेपर ट्रेड करिए, उसके बाद आप बढ़िया डायरेक्शन की तरफ चल सकते हैं। 1100 का एक अच्छा प्रॉफिट है, 961 का एक अच्छा प्रॉफिट है। Good course sir, knowledge is very important sir, God bless you, thank you very much sir. आपने बहुत अच्छी नॉलेज दी सर जी। तो बिल्कुल ये देखिए चीज़ें सीख रहे हैं, अभी पैटर्न में देख रहे हैं, चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं मार्केट में, वेरी गुड। पेपर ट्रेड किया इन्होंने, वेरी गुड, इनको प्रॉफिट हुआ है 22,656 का अच्छा प्रॉफिट है, thank you sir. Traded after a gap but the knowledge you infuse remains untouched, okay very good. 1567 का एक प्रॉफिट है, 310 का एक लॉस है सर, बहुत दिनों बाद आज प्रॉफिट हुआ, okay very good. Paper trade today I trade in paper trade without greed, I have look book my profit just because of your course, thank you very much sir. तो इस तरीके से चीजों को लोग बहुत सारे सीख रहे हैं। 36,500 का एक प्रॉफिट, 9,000 का एक लॉस भी है इनकी गलती की वजह से, बट ओवरऑल एक बढ़िया प्रॉफिट है। 3600 एक प्रॉफिट है, 925 का एक अच्छा प्रॉफिट है। मैं बहुत खुश नसीब और शुक्रगुजार हूँ कि आपका कोर्स आज बाय किया, मेरी जिंदगी 360 डिग्री चेंज करने वाला course, thank you, thank you so much sir for this feedback. काफ़ी लंबा फीडबैक है, आप लोग एक बार देख लीजिएगा, बहुत अच्छा लग रहा है लोगों को सीखने के बाद। इन्होंने एक बात जो कही वो चीज़ सत्य है बिल्कुल कि रुपीज़ 15,000 से ढाई पच्चीस हज़ार तक फ़ी मांगते हैं लोग, लेकिन आपका फ़ी बहुत ही कम प्राइस में है, 2499 में है। जरूर सर, मेरा जो मेन कंसर्न है कि आप नॉलेज लीजिए और टिप के पीछे मत भागिए बस। 335, 429 का एक अच्छा प्रॉफिट है, फोर नाइन नाइन फिफ्टी रुपीज़ से ट्रेडिंग स्टार्ट किया, first profit, very good. Sir ji पहले कोर्स बाय किया है मैंने, तब से आज अब तक मैं किसी टिप के पर ट्रेड नहीं कर, करता, पहले टिप्स पर ट्रेड करता था तो लॉस भी ज़्यादा होता था। Your course is best, learning के बाद अर्निंग का मज़ा ही अलग है। अब तो मैं कंसिस्टेंटली प्रॉफिट गेन कर रहा हूँ sir on daily basis, very good, thank you very much sir for feedback. और भी बहुत सारे प्रॉफिट्स हैं, तो बहुत सारे प्रॉफिट्स के स्क्रीनशॉट्स अभी भी मेरे पास बहुत सारे आ रहे हैं।
मैं उनको शेयर कर दूंगा बाद में। और इनका भी मैसेज एक काफ़ी अच्छा था, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं रोककर। और तो बहुत सारे लोग के फीडबैक्स बहुत अच्छे हैं। चलते हैं सीधे कोर्स पर, देखते हैं कहाँ मिलेगा आपको कोर्स। तो कोर्स है हमारी वेबसाइट पे, options for tomorrow dot com, ये वेबसाइट है हमारी ऑफिशियल जो वेबसाइट है। इस वेबसाइट के अलावा कहीं भी कोई भी आपको कोर्स नहीं मिलेगा। तो आप इस वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जाके डिस्क्रिप्शन में चेक करिए, इस वेबसाइट पे क्लिक पहुंचिए। और इस वेबसाइट पे जाने के बाद आप देख सकते हैं learn options trading join combo course. Combo course में बहुत सारा नॉलेज है, बिल्कुल स्टार्टिंग से बिगनिंग से। तो I prefer आप कॉम्बो कोर्स ज्वाइन करें। और कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो इन पे कवर्ड हैं सारे मैंने यहाँ पे दिए हैं। तो आप सीधे ज्वाइन कॉम्बो कोर्स पे क्लिक कर सकते हैं। जब आप ज्वाइन कॉम्बो कोर्स पे क्लिक करेंगे तो आपको ये पेमेंट का पेज आ जाएगा। यहाँ पे आप सिंपल अपनी ईमेल आईडी और फोन नंबर डाल के पेमेंट प्रोसीड कर सकते हैं। पेमेंट का आपको सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, चाहे आप गूगल पे, फोन पे, Paytm, credit card, debit card, किसी से भी पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद आपके पास एक मेल भी आ जाएगा जिसमें आपका पेमेंट का कंफर्मेशन होगा और आपके पास सेव का एक ऑप्शन आएगा, डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जिसमें आप सेव पर क्लिक करेंगे तो कोर्स की जिप फाइल डाउनलोड हो जाएगी जो 2.5 जीबी के आसपास है, 2.5 जीबी के आसपास। अगर पेमेंट के बाद कोई प्रॉब्लम होती है, कोर्स डाउनलोड नहीं होता, पेज रीलोड नहीं हो पाता या कोई भी एरर होता है, तो आप सिंपल नीचे व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पर आप सिर्फ मैसेज करिए, अपने पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेज दीजिए और अपने ईमेल आईडी जो आप यहाँ यूज करेंगे, तो मैं आपको डायरेक्ट लिंक दे दूंगा कैसे डाउनलोड करना है कैसे नहीं, और उसको अच्छी तरीके से स्टडी करिए। उसके बाद मेरी रिक्वेस्ट है पेपर ट्रेड जरूर करिए, कम से कम 15 से 20 दिन उस नॉलेज को टेस्ट करिए। Thank you very much guys, मिलता हूँ बहुत जल्द। Thank you.